हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आज जो हमारे पास क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। ठीक है, आइए देखिए हम इनको बिल्कुल आसान ट्रिक से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारे पास क्या है, under root twenty plus under root twenty plus under root twenty up to infinity. इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, जो ट्वेंटी है इसको हमें टू पार्ट्स के अंदर ब्रेक करना है और इस तरीके से ब्रेक करना है कि जो दो पार्ट के अंदर हम ब्रेक करेंगे उनका डिफरेंस हमारे पास क्या हो, वन हो। अब देखिए जैसे ट्वेंटी है, अगर हम ट्वेंटी को अगर हम टेन और टू में ब्रेक करते हैं, टेन और टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी, लेकिन इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो हमारे पास वन नहीं है। हमें इस तरीके से इसको ब्रेक करना है कि दोनों के बीच में डिफरेंस हमारे पास क्या है, वन। अब देखिए अगर हम ट्वेंटी को दो पार्ट के अंदर ब्रेक करें, फाइव और फोर, फाइव और फोर की मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी, फाइव में से अगर हम फोर माइनस करेंगे तो वन। तो ये बिल्कुल सही है, हमने इसको दो पार्ट के अंदर ब्रेक कर दिया। अब हमारे पास यहाँ पे साइन क्या है, पॉजिटिव। अगर यहाँ पे हमारे पास साइन पॉजिटिव है तो हमें इन दोनों में से जो भी लार्जेस्ट डिजिट है वो लेनी है। फाइव और फोर में से लार्जेस्ट डिजिट हमारे पास क्या है, फाइव, तो आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, फाइव। अब देखिए स्टूडेंट सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या है, under root six plus under root six up to infinity. Same जो लास्ट क्वेश्चन में किया था वही प्रोसीजर हम यहाँ पे करेंगे। सिक्स को टू पार्ट्स के अंदर ब्रेक करेंगे इस तरीके से कि जो हम दो पार्ट्स के अंदर ब्रेक करेंगे उनका डिफरेंस हमारे पास क्या है, वन। अब देखिए अगर हम सिक्स को दो पार्ट के अंदर ब्रेक करते हैं, वन और सिक्स, सिक्स की वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स, लेकिन इन दोनों के बीच में डिफरेंस हमारे पास वन नहीं है तो हम ये नहीं ले सकते। अब देखिए अगर हम सिक्स को ब्रेक कर दें थ्री और टू में, थ्री और टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स, और थ्री और टू के बीच में डिफरेंस हमारे पास क्या है, वन। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे साइन क्या है, पॉजिटिव। अगर पॉजिटिव साइन है तो हमें क्या लेनी है, लार्जेस्ट डिजिट। लार्जेस्ट हमारे पास क्या है, थ्री, तो आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चा, थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारे पास क्या गिवन है statement, under root thirty minus under root thirty minus under root thirty up to infinity. सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको दो पार्ट के अंदर ब्रेक करना है जिनका जो डिफरेंस है वो हमारे पास क्या होना चाहिए, वन। अब देखिए अगर हम थर्टी को दो पार्ट के अंदर ब्रेक करते हैं, सिक्स और फाइव, सिक्स फाइव से हमारे पास क्या हो जाएगा? थर्टी, ठीक है। और सिक्स और फाइव के बीच में जो डिफरेंस है वो हमारे पास क्या है? वन। अब देखिए, अब यहाँ पे साइन क्या है? नेगेटिव। अगर हमारे पास नेगेटिव साइन हो तो हम कौन सी डिजिट लेंगे? स्मॉलेस्ट डिजिट। तो सिक्स और फाइव में स्मॉलेस्ट हमारे पास क्या है? फाइव। तो जो आंसर है वो हमारे पास क्या हो जाएगा? फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए students, question number fourth. Statement क्या गिवन है? Under root fifty six minus under root fifty six minus under root fifty six up to infinity. यहाँ पे हमें ये ध्यान रखने की इन्फिनिटी तक टर्म है, मतलब इन्फिनिटी तक टर्म्स है, यहाँ पे कोई फाइनाइट टर्म नहीं है। सेम प्रोसेस जो हमें लास्ट क्वेश्चन में की थी, फिफ्टी सिक्स को टू पार्ट के अंदर हम ब्रेक करेंगे। अब देखिए, अगर हम फिफ्टी सिक्स को टू पार्ट के अंदर ब्रेक करते हैं तो हम सेवन और एट लिख सकते हैं। अगर हम सेवन और एट के मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? फिफ्टी सिक्स। और अगर सेवन और एट को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो डिफरेंस हमारे पास क्या आएगा? वन। ठीक है, तो ये फिफ्टी सिक्स को हम टू पार्ट के अंदर ब्रेक कर सकते हैं, सेवन और एट। अब यहाँ पे साइन हमारे पास क्या है? माइनस। अगर हमारे पास यहाँ पे माइनस साइन है तो हमें क्या लेना है? स्मॉलेस्ट नंबर। सेवन और एट में स्मॉलेस्ट हमारे पास क्या है? सेवन। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा? सेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब हमारे पास स्टेटमेंट क्या गिवन है? Under root thirteen, under root thirteen up to infinity. अब यहाँ पे नोटिस कीजिए ना यहाँ पे प्लस का साइन है और ना यहाँ पे माइनस का साइन है और अप टू इन्फिनिटी है। अगर हमारे पास ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए जिसके अंदर ना बीच अंदर में प्लस का साइन है और ना माइनस का साइन है और अप टू इन्फिनिट इनफाइनाइट टर्म्स है, तो इस क्वेश्चन में हम डायरेक्ट आंसर क्या लिखेंगे? जो हमारे पास नंबर है। यानी इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हमारे पास डायरेक्ट क्या हो जाएगा? थर्टीन। ठीक है, इसी तरीके से बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारे पास क्या है? Under root eleven, under root eleven up to infinity. तो इस क्वेश्चन में भी हमें क्या देखना है? बीच में ना कोई प्लस साइन है और ना ही कोई माइनस साइन है और इनफाइनाइट टर्म्स है, तो डायरेक्ट जो हमारे पास डिजिट रूट के अंदर गिवन है वही हमारे पास क्या हो जाएगी? आंसर। तो रूट के अंदर हमारे पास क्या गिवन है? इलेवन। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हमारे पास क्या हो जाएगा? इलेवन। स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और निहान क्लासेस को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.